दर्म नगरी ब्रंदावन में दो साल की मासुम बच्ची को अवगा किये जाने का संसनी खेज मामला प्रकाश में आया है गटना के बाद से माता सुनीता और पिता काशी राम का रोरो कर बुरा हाल है वहीं पुलिस ने रिपोर्ट दर्ज कर बच्ची की तलाश शुरू कर दी है मूल रोप से लकमी पूर खीरी निवासी का सी राम करीब दस दिन पूर भी ही अपनी पतनी छे वर्षिय पुत्र एवन दो वर्षिय वा चार मां की पुत्रियों को लेकर बंदावन आया था ये लोग परिकर्मा मार गिस्तित सोहम आश्रम के निकट रेलवे क्रोसिंग के समीब सड़क किनारे रेलवे कर्मियों के लिए बनाई गई एक कोट्री में रहकर तथा कवाड़ा बिंजर गुजर बसर कर रहे हैं पीडिता सुनीता के नुस्दार शुकरवार रात को वह उसके पती और बच्चे कोट्री के बाहर सो रहे थे करीब दो बज़े पती की नीन तूटी तो बच्ची गयब थी पती ने पतनी को जगा कर बच्ची के बारे में बताया तो उसके भी होच उड़ गए आसपास काफी तलाश के बाद भी बच्ची का पता नहीं चला बताया की इस दोरान एक साधू ने उन्हें बताया की रातरी को करीब डेड़ बजे एक वेक्टी उनकी बच्ची को रेलवे क्रोसिंग की तरफ सौपोटा की तरफ ले जाता देखा वहीं सूचना लगते ही मौके पर पुलिस ने आसपास लगे सीसी टीवी फुटेज खंगाल कर जाच परताल की तता बच्ची की काफी खोजवीन की लेकिन कोई सुराप नहीं लग सका कोतवाली प्रभारी सूरज प्रकाश अर्मा के अनुसार मुकदमा दर्ज कर लिया है और आसपास के सीसी टीवी फुटेज खंगाल कर बच्ची की तलास की जा रही है तो आपको कब पता चला कितने बचे की बाद है रात को यह टेड़ बजे की आपको कितने बजे पता चला दो बजे हम लोग उटे आसरम में चाई बटने जाते रोड़ बटती तो चाई लेने इसका पापा उठा तो बोला बच्ची नहीं है बच्ची को खोज दोड़ं लगे रात का पुलीस आई गजनगल पंगर जा रहा है तो आप यहां कितने दिन से बाडबाद वें पे बच्चों को पालते हैं वूए से कहां की रहनेवाले हैं या आप हम रहते हैं फीरे लखिन पूलखनु के पहाँ धिर्प नाम है तोare तो आपने रिपोर्ट दर्ज कराई है अभी हाँ गए था हम थाने को पुलिश डून रही है है बच्ची का नाम क्या था दो साल उमर थी कितने बच्चे हैं कुलाब पर दो लड़की खाली चोटी चार मिना की यह लड़का है खाली अब पती कहा है आपके पती भी रोता गुंते है इस इदर खोज करने गया